हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Wale में। मेरे वीडियोस पे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि फॉर्म 16 में 80G का डिडक्शन तो दिखा रहा है, बट जब हम आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो 80G का डिडक्शन लेने के लिए कुछ डिटेल्स चाहिए होते हैं, लाइक पैन, पैन चाहिए होता है हमें, डोनी का एड्रेस चाहिए होता है एंड नाम चाहिए होता है। तो अगर वो एम्प्लॉयर से आप मांग रहे हैं तो एम्प्लॉयर नहीं दे पा रहा है, तो आपको बेसिकली क्या करना है और 80G का शेड्यूल जो है वो कैसे आपको भरना है। बेसिकली अगर PM care fund में आपने डोनेशन दिया हुआ है तो PM care fund के डिटेल्स आपको कहाँ से मिलेंगे, इस वीडियो में डिटेल में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। सेकेंडली, अगर आपको आईटीआर 1 फाइल करना है फॉर्म 16 के साथ तो उसका डिटेल वीडियो मैंने अपलोड किया है और यहाँ आई बटन पे लिंक कर दिया है, आप देख के घर बैठे आपका रिटर्न जो है वो फाइल कर सकते हैं। एंड सेकेंडली, शेड्यूल 80G आपको कैसे फीड करना है, क्या क्या चीजें सेलेक्ट करनी है, उसका भी डिटेल वीडियो बनाया हुआ है मैंने और उसको भी यहाँ आई बटन पे लिंक कर दिया है, वो देख लीजिएगा। क्योंकि इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको इतना बताने वाला हूँ कि PAN number आपको कहाँ से मिलेगा और आप कैसे वेरीफाई करेंगे कि वो जो PAN number है वो करेक्ट है या नहीं है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो PM care fund में अगर डोनेशन किया हुआ है तो उसका डिटेल मैं आपको यहीं पे दे देता हूं। यहाँ पे आपका PAN number जो है PM care fund का वो है double A E P T three double nine three P. And अगर नाम देखेंगे तो नाम है prime minister's citizen assistance and relief in emergency situation situation fund. And address है prime minister's office, south block, New Delhi double one double zero double one. तो अगर आप, आपका PM care fund में डोनेशन हुआ है बेसिकली, तो आपको ये बेसिक डिटेल्स डालने हैं और 80G का शेड्यूल जो है वो प्रॉपरली फीड करना है। और अभी प्रॉब्लम ये आता है कि फॉर एग्जांपल ये तो आ, ये PM care fund का डिटेल हो गया। फॉर एग्जांपल अगर स्टेट वाइज डोनेशन दिया दिया रहेगा, गवर्नमेंट को स्टेट वाइज कोई डोनेशन दिया रहेगा तो उसके डिटेल्स कहाँ से मिलेंगे? तो उसके डिटेल बेसिकली सिंपली आप गूगल कीजिए, आपको डिटेल्स मिल जाएंगे। डिटेल्स मिलने के बाद अगर आपको वेरीफाई करना है कि जो PAN number मिला है वो करेक्ट है या नहीं है, तो वो कैसे आप चेक करेंगे? तो बेसिकली मैं यहाँ पे आपको चेक करके बता देता हूँ कैसे चेक करना है। मैं यहाँ पे PM care fund का पैन जो है यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और आपको चेक करके बताता हूँ कि यहाँ पे नाम जो है वो करेक्ट है या फिर नहीं है, या फिर PAN number जो है वो करेक्ट है या नहीं है। तो आपको बेसिकली क्या करना है, आपको क्रोम में आना है और एक नया टैब ओपन करना है और टाइप करना है पे टैक्स ऑनलाइन और एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करेंगे पहला टैब आएगा ई पेमेंट फॉर टीन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है चलान I N S, I T N S two eighty, इस पर आपको क्लिक करना है और प्रोसीड पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे बेसिक डिटेल्स कुछ पूछता है वो आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे income tax मैंने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे एडवांस टैक्स सेलेक्ट कर लिया, एंड नेट बैंकिंग में आप कोई भी बैंक आप सेलेक्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे कोई भी बैंक सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको PAN Number डाल देना है, जो PAN Number आपको मिला है बेसिकली, क्योंकि आप PAN Number करेक्ट है या फिर नहीं है वो चेक करने वाले हैं। असेसमेंट ईयर में आप यहाँ पे असेसमेंट ईयर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैं वहाँ ये यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डाल दिया, यहाँ पे मैंने स्टेट डाल दिया और मैंने यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल पिन कोड डाल दिया। और पिन कोड डालने के बाद यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना है और आपको कर देना है प्रोसीड। जैसे ही प्रोसीड करेंगे आपको आपका नाम जो है, जो आपने PAN Number डाला उसका नाम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं PAN Number आ गया है और नाम भी आ गया है, प्राइम मिनिस्टर सिटीजन असिस्टेंस। तो ये बेसिकली आप चेक कर सकते हैं कि जो PAN Number आपने लिया है वो करेक्ट है या फिर नहीं है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे चेक करना है कि पैन करेक्ट है या फिर नहीं है। PM Care fund का डिटेल्स मैंने यहाँ पे बता दिया है। कोई और फंड रहेगा जिसमें आपने डोनेशन किया रहेगा स्टेट वाइज, तो उसका आप गूगल कर सकते हैं, गूगल करेंगे तो डेफिनेटली मिल जाएगा। लेकिन पहला प्रेफर कीजिए कि आप एम्प्लॉयर से मांगे, अगर एम्प्लॉयर नहीं देता है तो ही गूगल करें। ओके, तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। ये जो मैंने अभी आपको चेक किया, चेक कराया कि ये कैसे चेक करते हैं, ये बेसिकली प्रोसेस होता है अपना self assessment tax and advance tax payment करने का। तो अगर आप सेल्फ असेसमेंट टैक्स या फिर एडवांस टैक्स पेमेंट करना चाहते हैं या फिर कैसे पेमेंट करते हैं, अगर आपको ये जानना है तो यहाँ आई बटन पे प्रोसेस पूरा मैंने प्रोसेस में बताया हुआ है कि कैसे पेमेंट करना है, क्या क्या चीजें सेलेक्ट करनी है, इवन पेमेंट करके भी दिखाया हुआ है मैंने, और यहाँ आई बटन पे मैंने लिंक कर दिया है, आप देख लीजिए। आप डेफिनेटली वीडियो देखने के बाद सेल्फ सेल्फ असेसमेंट टैक्स और एडवांस टैक्स खुद से पे कर पाएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी एंड आपको PAN number, name and address मिल गया होगा। 80G का शेड्यूल जो है यहाँ आई बटन पे लिंक कर दिया है, डिटेल में बताया है क्या क्या चीजें भरनी है, क्या क्या चीज, क्या क्या ऑप्शन सिलेक्ट करने हैं। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा और समझ में आ गया है और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिनको जिनको इनमें डाउट है उनको डेफिनेटली उनका भी डाउट जो है वो शॉर्ट हो जाएगा, सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो thank you for watching and all the best.